किर्णी की पूरी जनकारी आपको जाननी है देख किर्णी हमारे सहीर का सबसे मुख के उत्सरजी होता है अब ये किर्णी कैसे काम करता है इसका प्रोसेस चीतर का माध़न समझाँगा और पूरी ग्रांटी के साथ कराऊ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप पूरा रख्तों को सुद करता है कीड़नी में कैसे पत्थरी होती है किन कीन कार्णों से किर्णी खराब हो जाता है इस विडियो को देखने के बाद आप पूरा जनकारी हासिल कर पाएंगे किर्णी का देखे किर्णी जो अनमाई सहीर का हमुख ह उत्सरजी हंग होता है मतलब अगर चीज को यह दि हमारा अंग निकाल दे रहा है तो वो किरिया उत्सरजन कहलाता लेकिन जो अंग निकालता है वो कहलाता उत्सरजी अंग कहलाता है लेकिन जो पदार्थ बाहर निकलता है वो उत्सरजी पदार्थ कहलाता है देखें जैसे माले जी हमारे नाक से कहता है नेटा पदार्थ जो जिस अंग से निकला वो उत्सरजी अंग का लएगा तो उत्सरजन के अंतरगत हमें पढ़ना है आपका क्या किर्णी पढ़ना है क्योंकि हमारे सहीर का मानो सहीर का सबसे मुख्या उत्सरजी जो अंग होता है वो कौन होता है यह किर्णी होता है देखे हमारे स के होती है अधुसरा का लाल रंक की से होती है तो हरे रंकी नस इस πα्रेम Peru क में पुरा जनकारी दिया था बस हम हमें इसमें मैं कि कैसे काम कर रहा है किसे काम करता पूरा जनकारी हासल कर सबक्स और fifa के को इस हमारी में दो घा influenced यह एक हमारी साहिर में दो किर्नी बाइना पर देखे पर दोस्रीन धा होती है अब जासे वहारे के बाड़ें जानना यह कैसे काम करता है, तो किर्नी जो हमारे साहिर का सबसे मुख्य उतशरजी होता है, यह दोतरा की नस्व से जूरा रहता है, और इसी किर्णी से मुत्रवाही का नलिका निकली रहते मुत्रवाही नलिका जिससे पेसाब मतलब कहने का मतलब हो गया कि अगर आगर हमें जानना हो कि पेसाब कैसे बनता तो पूरा बनाने काम कौन करता किर्णी करता अब सोची कैसे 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 करता होगा पेसाब कैसे बनात तैसी मेडूला के अंदर बहुत सारा संक्वा कारा करती पाया जाता है जिसे हम लोग नेफ्रन के नाम से जानते हैं तोटल जो किर्णी के अंदर काम करता है वो नेफरोन करता है यह निकलता है और यहां से निकलता है खूंपर्वेस करता निकलता है उसको भलता है रेचनर हैं है यहीं पर सबसे ज़़यादा यूरीट इसरी अ के इता यह वहां होता है हमारे सिरस्टे एक जोड़ी इसी और का हूता है इसका का में यह एक जोरी ये खून को क्या करेगा, खून को सूध नहीं करता, चानता है, जैसे हमारा खून है, तो खून के साथ सब अच्छे पदार्थ थोड़े आएगा, अरे उसके साथ कुछ खराब पदार्थ भी आता है, अपसिष्ट पदार्थ भी आता है, तो किर्णी क्या करता है, उस को क्या करेगा च्छान लेगा सूध को वापस बेज देता है और असूध खून को अंदर लेका चला जाता है जो पेसाब के रुप में बाहर नीकल जाता है जैसा चीत्र को समझे यह दो तरह की नस्व होती है पहला दूसर का लाल हर रंग की नस्वेश धमनी होता है जब तो जैसे छानता कैसे खून को सूध करता उसके बार मिजलेगे यह जो चित्र है नेपराउन का ठीक है तो इसमें क्या होगा खून आएगा अब यहां पर नेपराउन खून को सूध करेगा और सूध को बाहर ने मतलब नतब बेकार ची होता है उसको च्छान लेता है और सूध खून को वापस भेज देता है तो इस किर्णी क्या करेगा अब शीष्ट जो खराब ची होता है उसको च्छान लेता है और च्छान का उसको पिसाब करूप में क्या करता है बाहर निकाल देता है कौन किर्णी निकालता है ठीक है अध्यान से समझेगा कि जैसा है यह जो सीरा वाली नसे है यह सूध खून को लाएगा किर्णी के निकल जाता है यह लगबग जो मुत्रासे होता है यह लगबग आधा लीटर यह 500 ग्राम लगबग खून पैपे साब को वापस निकाल दिया इस तरह से काम करता है अब आपने यह देखा कि जो है यह किर्णी के अंदर बहुत सारा संक्वा कर आकर्टी पाजाता है इसे ने फ्रॉन को जब जूम करके बैज्यानी को ने देखा ने फ्रॉन को देखा घए तो ने फ्रॉन का जो अग। इसको गणी अंदर फूलब पर वेस्ट करेंगा तो ने फ्रॉन के पास जाता है च्छान के यह को च्छान को भी है निजुआ को चान को वापस भीज देता है। अब यह वाले वह संपूत के यह जान का लिए भाग पूमेंश अंपुट का लाता है और यह पूमेंश के ठीक है लेकिन पूरा नहीं चांद पाता है तो पूरा चांदने का काम कहां किया था बोमाइन संपूट में यह कहने का मतलब हो गया कि जब किड्नी के अंदर बहुत सा संक्वा करा किरती पाया जाता तो उसे ने फ्रॉन को कर रहा है क्योंकि खूलों को सुध इस चांद लेता हुण को क्या कर घचांदने के बडए इस ईचलिए 的 लेकिन जो रहे होता वो खुलोब मेरूरस होता है जैसे फून उसके पास जाएगा तो गोब मेरूरस उस्कुन को छान लेगा असुद कुन को फेक देगा वापस और असुद को क्या करता है अंदर बोमन संपूट में खीचेगा बोमन संपूट भी फिर उसको चानता है कि अच्छा चीज तो नहीं बच गया अच्छा को फिर चान को वापस करता है जो खराब होता है पाने उनी उस सब को क्या करता है इस यहां पर लाता है इस प्रकार से कौन काम कर रहा हमारा किर्णी काम कर रहा फिर से एक बार समझो हमारे किर्णी में दो त्रकी नसे जुड़ी होते हैं सीरा और धमनी सीरा क्या करता है को लेका लेका एक पहुचेगा किर्णी के अंदर छोटा-छोटा संक्वा कर नसे पाई जाते हैं निफ्रों ने खुन को चानता है जैसे निफ्रों के पहुंचेगा तो ने फ्रों की बाहरी स्रचना गलोमिर्स वैगा जब पास जाएगा तो उसको चान लेगा और जो सुध क क्या करता है यह पुंचा जाता है निकल जाता है तो पिशाब कैसे कि निकाल निकाल देगा अजु आपका फिर से क्या करेगा को लाएका रिद्नी में किस पूरा ज़नकारी किसका अपका ये पूरा जनकारी आपका?" टिका कैसे काम करते पूरा आपको ये समझ में आगे हो गूगा कशा बीशतार से तो कर्ड़नी कैसे काम करता ये पूरा जनकारी आपको मिल गया होगी तिस वीडियो को जितना होसा का सभी लोग पास शेयर कर दिजिए जय हिंदी